नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर सुब्रत दत्ता, आप सभी का फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत है मेरा इस YouTube channel Homeo Care Tips पे। दोस्तों, यंग एज की जो नौजवान होते हैं, जिसे हम लोग टीनेजर्स कहते हैं, उनका दिमाग में एक सवाल कभी ना कभी किसी ना किसी समय बिल्कुल आया होगा, और वो सवाल ये है कि क्या हस्तमैथुन यानी मास्टरबेशन का क्या कोई साइड इफेक्ट होता है? क्या इसका कोई बैड इंपैक्ट हमारा शरीर पर, हमारा माइंड पर, हमारा सेक्सुअल लाइफ में तो नहीं पड़ने वाला? और नौजवान जो होते हैं इस सवाल को लेकर बहुत ही ज्यादा परेशान रहते हैं, बहुत ही ज्यादा उत्तेजित रहते हैं। तो आज हम लोग इसी टॉपिक पर बात करने वाले हैं कि क्या कोई साइड इफेक्ट होता है मास्टरबेशन का, अगर होता है तो किस तरह का साइड इफेक्ट होता है, क्या साइड इफेक्ट होता है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, ऐसा बहुत लोगों को मैं कहते हुए सुना हूँ, even I have a friend who is a sexologist, वो लोग बताते हैं कि हस्तमैथुन एक नेचुरल फेनोमेना है, इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है, इसका कोई भी गलत असर या फिर गलत प्रभाव हमारे शरीर में कहीं पर भी नहीं पड़ता है या फिर हमारा सेक्सुअल लाइफ में भी नहीं पड़ता है, ऐसा उन लोगों का कहना है। लेकिन मैंने मेरा 12 साल की करियर के दौरान जितना इन टॉपिक्स को समझ पाया है, जितना जान पाया है, मैं उन लोगों से पूरी तरह सहमत नहीं हो पाता हूं इस बात को लेकर। मैं मानता हूं कि हस्तमैथुन को करना सही भी होता है और गलत भी। अब आप लोग कहेंगे कि दोनों येस एंड नो एक साथ कैसे हो सकता है, तो बिल्कुल हो सकता है अगर आप इसे एक संतुलित मात्रा में करते हो। संतुलित मात्रा का कहने का मतलब, अगर आप एक 16-17 वर्ष की युवा है या फिर 20-22 साल की युवा है और अगर आप इसे हफ्ता में एक या फिर दो दिन करते हैं तो ये फिर बिल्कुल नॉर्मल है दोस्तों, क्योंकि अंडकोश में तो सीमन तो बनता ही रहेगा और अगर आप उसे बाहर नहीं निकालोगे, डिस्चार्ज नहीं करोगे, तो फिर वो जो है नाइट फॉल के माध्यम से बाहर निकल जाएगा या फिर स्पर्मेटोरिया के माध्यम से बाहर निकल जाएगा। तो अगर आप इसे खुद ब खुद हस्तमैथुन करके डिस्चार्ज कर देते हो तो इसमें कोई बुराई नहीं है दोस्तों। प्रॉब्लम तब होता है जब आप इसे एक टाइम पास का जरिया बना लेते हैं और शादी से पहले आप हर दिन करने लगते हैं, एक एक दिन में दो दो तीन तीन बार करने लगते हैं। Excess of anything is harmful. Alcohol को भी अगर आप कभी कदार लेंगे और एक संतुलित मात्रा में लेंगे तो इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है, बल्कि ये हमारा सेहत के लिए अच्छा ही होता है। तो आप हस्तमैथुन को भी अगर एक संतुलित मात्रा में करेंगे, ज्यादा नहीं करेंगे, तो इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है दोस्तों। आप अगर किसी भी चीज को हर दिन खाएंगे, चाहे वो चीज आपका लाख पसंद हो, तो वो चीज को खाते खाते एक समय आएगा आपको वही चीज जो आपको इतना अच्छा लगता था, एक टाइम आएगा आप हर दिन खाने के कारण से वही चीज को जो है आपको बुरा लगने लगेगा। सिमिलरली अगर हस्तमैथुन हर दिन करेंगे, एक्सेस वे में करेंगे, तो एक समय आएगा आपको जो है सेक्स की क्रिया करने के लिए मन में जो इंटरेस्ट होना चाहिए था वो इंटरेस्ट बिल्कुल भी बचा नहीं रहेगा। आपका माइंड में उन चीजों के लिए कोई भी जगह बची हुई नहीं रहेगी और इंपोर्टेंस यानी नापुंसकता आपको माइंड लेवल के साथ साथ हेल्थ लेवल से भी हो जाएगा। इसके अलावा अगर आप रोजाना हस्तमैथुन करेंगे तो फिर आपका लिंग का ऊपर इंजरी भी हो सकता है, लाइक वेरिकोस वेन। नाम तो आप लोगों ने शायद सुना ही होगा। इसमें क्या होता है कि नसों में सूजन आ जाता है और एक्सेसिव वे में हस्तमैथुन करने के कारण से लिंग की नसों में भी सूजन आ जाता है, क्योंकि लिंग बनी हुई है योनि के लिए, हाथ से प्रैक्टिस करने के लिए नहीं, क्योंकि हमारा हाथ का सरफेस हार्ड होता है, रफ होता है और कई लोग बहुत ही ज्यादा रफली मास्टरबेशन करते हैं, जिसके कारण उन लोगों में वेरिकोज वेन की शिकायत होने लगता है। तो ये कुछ साइड इफेक्ट मुझे बहुत ही ज्यादा देखने को मिलता है जो लोग बहुत ही ज्यादा हैंड प्रैक्टिस कर चुके हैं अपना लाइफ में, specially erectile dysfunction, premature ejaculation, low sex drive, low libido, लो ऑर्गेज्म, जब सीमन डिस्चार्ज होता है तो पेशेंट का कुछ फील ही नहीं होता है, कोई प्लेजर नहीं मिलता है। पेशेंट का सीमन कब डिस्चार्ज होता है पेशेंट को पता ही नहीं चलता है। और इसी के साथ साथ जो बहुत ही बड़ा इंपैक्ट पड़ता है वो है सेक्स डिजायर पर। पेशेंट का मन में सेक्स के लिए कोई भी जगह बचा हुआ नहीं रहता है। पेशेंट ट्राई करता है इरेक्शन लाने के लिए किसी भी तरह से, उसके लिए वो फोर प्ले करता है, बढ़िया से पॉर्न देखता है, बट पीनस में कोई इरेक्शन नहीं होता है। लिंग एकदम जो है छोटा हो जाता है, सिकुड़ जाता है, अंडकोश जो है सिकुड़ जाता है, लिंग का चमड़ी बिल्कुल सिकुड़ जाता है, सीमन जो है बिल्कुल पतला पानी का जैसा हो जाता है, सीमन की मात्रा में कमी हो जाता है। और कई लोगों को तो सीमन निकलता ही नहीं है, उन लोगों का सीमन जो है रिट्रोग्रेड हो जाता है, यानी इतना ज्यादा हस्तमैथुन करने के कारण से नर्व डिसऑर्डर हो जाता है, जिसके कारण सीमन जो है यूरेथ्रा की तरफ जाने की वजह सीधा यूरिनरी ब्लैडर में घुस जाता है, यानी पेशाब का थैली में घुस जाता है। ये एक नर्व डिसऑर्डर होता है जो कि बहुत ही कॉमनली देखने को मिलता है जो लोग बहुत ही ज्यादा हस्तमैथुन कर चुके हैं अपना लाइफ में, और इसी को रिट्रोग्रेड इजैकुलेशन कहा जाता है। दोस्तों दोस्तों रिट्रोग्रेड इजैकुलेशन के ऊपर मैं एक सेपरेट वीडियो ऑलरेडी बना रखा हूं, अगर आपने उस वीडियो को अभी तक नहीं देखा है तो उस वीडियो को बिल्कुल देखिए, मैं ऊपर आई बटन में उसका लिंक दे दूंगा। तो दोस्तों ये है कुछ side effect of masturbation, at least मैं इसे मानता हूं, और कोई माने या ना माने बट मैं ये बिलीव करता हूं कि excessive masturbation is injurious to our health and as well as sex life. और अब अगर किसी को ED, premature ejaculation, low sex drive, low libido या मेल इनफर्टिलिटी रिलेटेड कोई प्रॉब्लम फेस कर रहा हो तो उसे बिल्कुल भी घबराना नहीं है और वाइग्रा वगैरह लेकर अपना लाइफ को बर्बाद नहीं करना है। आपको एक अच्छे होम्योपैथ से संपर्क करके उनको अपना पूरी केस डिटेल्स देना है। आपका पूरा mental and physical symptoms doctor साहब नोट डाउन करेंगे। आपका अंदर क्या पिकुलियर सिम्टम है वो आपका डॉक्टर साहब जानने का ट्राई करेंगे, जिसे हम लोग PQRS कहते हैं। आपका मायाजम जाना जाएगा कि आप कौन सा मायाजम से बिलोंग करते हो, सोरा, सिफिलिस, साइकोसिस या ट्यूबरकुलिनम या फिर कैंसर मायाजम से आप बिलोंग करते हो, क्योंकि इस दुनिया में पांच तरह के लोग होते हैं, तो आप कौन सा कैटेगरी में आते हो ये जाना जाता है आपका मायाजम से। मायाजम इसलिए जाना जाता है ताकि वो प्रॉब्लम को एकदम जड़ से खत्म किया जा सके और वो प्रॉब्लम आपको जिंदगी में एक बार ठीक होने के बाद दोबारा ना हो सके। So always approach for homeopathy rather than going for allopathy, because in homeopathy we not only just cure the disease, we cure the entire patient. तो दोस्तों आज इस वीडियो में हम लोगों ने ये जाना कि मास्टरबेशन का साइड इफेक्ट होता है अगर इसे एक्सेसिव वे में किया जाए तो, और उसके कारण हमें कई सारे प्रॉब्लम्स भी हो सकता है फ्यूचर में। तो दोस्तों मैं इस वीडियो को यहीं पे एंड करता हूं और मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को मेरा ये वीडियो पसंद आएगी और मेरा वीडियो जो है आप लोगों के लिए लाभकारी साबित होगी। इसी तरह मुझसे जुड़े रहने के लिए मेरा YouTube channel Homeo Care Tips को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें दोस्तों। So thank you very much and have a good day.